हेलो दोस्तों दोस्तों मैं अभी अभी dream girl 2 नाम की मूवी को देखकर लौट कर आया हूँ। एंड ऑनेस्टली यार मैं काफ़ी एक्साइटमेंट के साथ गया था इस मूवी को देखने के लिए, क्योंकि इसका जो फर्स्ट पार्ट था जिसका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन फर्स्ट पार्ट काफ़ी अच्छा था। वहाँ पर जो ह्यूमर था, जो कहानी थी एंड जो कुछ भी हमको देखने को मिला था उस मूवी ने हमको जो कुछ भी ऑफर किया था वो काफ़ी अच्छा था। एंड इसी वजह से वो मूवी चली भी थी, बॉक्स ऑफिस पे उसने अच्छा खासा बिजनेस भी किया था। एंड अब आई है भाई dream girl 2। एंड आपको एक बात मेरी माननी पड़ेगी कि 90% केसेस में इंडिया में जब भी कोई आ, इंडिया में या फिर मुझे कहना चाहिए कि स्पेसिफिकली बॉलीवुड में जब भी फर्स्ट पार्ट की कामयाबी को बनाने के लिए इन लोगों ने ज़बरदस्ती सेकंड पार्ट बनाया है तो भाई उन्होंने कचरे का ढेर बनाया है। फॉर एग्जाम्पल दबंग 3 है, राधे मोस्ट वांटेड भाई है एंड अब ये आई है dream girl 2। भाई साहब मतलब शुरू से लेकर एंड तक महान चूतियापे के अलावा इस मूवी में कुछ भी नहीं है। ना ह्यूमर है, ना फन है, ना एंटरटेनमेंट है, ना कोई ट्रीटमेंट है, ना कोई ना कुछ अच्छा ड्रामा है, ना कुछ अच्छा मसाला है। ऊपर से लेंथी और बोरिंग फील होती है। पेसिंग तो इतनी ज़्यादा ठंडी है कि मैं क्या ही बताऊं। डायरेक्ट डायरेक्टर साहब, महान डायरेक्टर साहब I guess सो रहे थे इस मूवी के बनने के टाइम पर, क्योंकि उन्होंने कुछ ध्यान ही नहीं दिया कि मूवी बनाई कैसे जाती है, या फिर शायद उनको पता ही नहीं होगा कि मूवी बनाई कैसे जाती है। वो बस मजे ले रहे थे एंड उन्होंने ये चुतियापा बना के रख दिया हमारे सामने। एंड अगर कोई ये कहता है कि मूवी में एंटरटेनमेंट भर भर के है तो भाई वो झूठ कह रहा है। मैं यही कहूँगा कि वो झूठ कह रहा है। एंड भाई मुझे मेरा इतना हाल मेरा इतना दिमाग ख़राब हो गया था कि मैं करीब 45 मिनट पहले इस मूवी को देख कर लौट कर अपने घर पर आ गया था एंड अब जाके मैं REVIEW कर रहा हूँ इस मूवी का। तो भाई ये आलम था। एंड कॉमेडी के बारे में तो भाई मैं क्या ही कहूँ, एंड डायलॉग के बारे में मैं क्या ही कहूँ, पूरी तरह से बोरिंग एंड बाहिया डायलॉग है इस मूवी के। एक दो डायलॉग मैंने लिखे हैं, आपको सुना कर बताता हूँ। एक सीन था जब उसको ऑफर मिला कि वो लड़की बनकर शादी कर ले एंड उसको 50 लाख रुपए मिल जाएंगे, यानी कि ayushmann Khurrana को, यानी कि Pooja को। तो Pooja के फादर कहते हैं, यानी कि अन्नू कपूर साहब कहते हैं, एक रात के इतने पैसे मिल रहे हैं मतलब गाना गाने के, पर ये मान नहीं रहो। तो इसमें ayushmann Khurrana यानी कि Pooja कहती है गाना गाने की कोई प्रॉब्लम नहीं है, बोलो कुछ बजाने को ना बोले, ये सोचकर घबराहट हो रही है, इस तरह के। एंड कुछ और भी डायलॉग थे। एंड एक एक ही डायलॉग और था, खुजली हो गई है भाई खुजा दे, ये उसका दोस्त कहता है। एंड उसके बाद में ayushmann Khurrana कहता है जवाब में, अपना अपना खुजाओ। तो ये चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। एंड एक सीन और था, अबू सलीम <clears throat> के घर पर जाकर कपड़े उतार के Pooja के सामने से Karam बन जाऊंगा। एंड उसके बाद उसको पता उन, उन उनको पता चल जाएगा कि स्कूटी समझकर जिसको घर पर लाए थे वो असली में बुलेट है। तो इस तरीके की चीप और बाहिया डायलॉग इस मूवी में भरे पड़े हैं। एंड और भी कुछ डायलॉग हैं। एक प्रिंसिपल साहिबा हैं जो गालियां दे रही थी, अचानक से वो सीट पे बैठी हुई बैठी हुई हैं बैठी हुई हैं एंड अचानक से वो फट पड़ती हैं एंड वो गालियां देती हैं hindi में। हालांकि वो अश्लील गालियां नहीं थी लेकिन स्टिल गालियां थी। एक एक डायलॉग और आपको सुनाकर बताता हूँ, आप माँ बनना पसंद करेंगे, ये विजय राज कहते हैं Pooja से। तो Pooja कहती है कि माँ नहीं बन सकती मैं, तो विजय राज कहते हैं ये हम पर छोड़ दो।
इस तरह के डायलॉग इस मूवी में भाई भरे पड़े हैं। तो फिर फिर पता नहीं कौन से वो महान लोग हैं जो इस मूवी को बता रहे हैं कि एंटरटेनिंग है। ये डायलॉग मैंने रिकॉर्ड किए थे मूवी हॉल में ही जब मूवी चल रही थी, एंड उसके बाद मैंने इसको घर पर आकर अपने पीसी पे जाकर इनको नोट डाउन किया है। तो ये सब यहाँ पर चलता हुआ आ रहा है। एंड हाँ, एक दो डायलॉग वास्तव में अच्छे थे जब मूवी में हंसी आती, लिटरली हंसी आती। कुछ डायलॉग थे, फॉर एग्जाम्पल Rajpal Yadav का एक डायलॉग था, कभी फूफा के साथ, कभी फूफा भाभी के साथ, कभी शुरू से बताता हूँ, कभी फूफा फूफी के साथ, कभी फूफा भाभी के साथ, आहिस्ता आहिस्ता घर की सारी औरतों पर, सारी औरतों को अपने लपेटे में ले ले रहा है। वो तो अच्छा हुआ अम्मी जान निकल गई, नहीं तो अब्बू जान भी बन जाता। तो यहाँ पर थोड़ी हंसी आई। एंड उसके अलावा मैं निकला गड्डी लेके जब वो गाना आया भाई यहाँ पर इस मूवी में, तो ऑडियंस अचानक से जो बोर हो रही थी, जो पक रही थी, जो शांत बैठी थी, वो अचानक से कूदने लगी, हंसने लगी एंड इंजॉय करने लगी उस मोमेंट को। एंड उसके बाद का एक सीन और था जब उसको पता चल गया तो वो वहाँ पर थोड़ी बहुत हंसी आई एंड बस यही है। इसके अलावा भाई मूवी में कुछ भी नहीं है। एंड एक एक इलॉजिकल सीन था मूवी में जब पूजा यानी कि ayushmann Khurrana बार बार लेडीज टॉयलेट में जा रहा था, आ रहा था, एंड वो पता नहीं क्या ही कर रहा था, मतलब लड़की होकर वो लेडीज टॉयलेट में घुस तो गया, लेकिन निकला जब लड़का निकला तो किसी ने उसको टोका नहीं, कूटा नहीं, मारा नहीं। तो ये था। एंड एक एक अंत में एक सीन था जब उसकी मतलब वो मैयत उसकी वो हो रही थी, तो वो एक सीन था, देवियों सज्जनों हजरात खवातीनों, ये बात अन्नू कपूर साहब कहते हैं, देवियों सज्जनों हजरात खवातीनों, इन खवातीनों ने हमारी मोड़ी को मर्डर कर दो। तो यू ये कुछ थोड़ा अच्छा लगा। बाकी यार मूवी में कहानी के नाम पर अगर मैं आऊँ तो भाई ये है कि उसका इश्क है यानी कि पूजा यानी कि ayushmann Khurrana का इश्क है Ananya Panday से, जिसका नाम है परी। तो उसकी फादर की शर्त है कि भाई तेरे अकाउंट में कम से कम 25 लाख रुपए होने चाहिए एंड तेरा घर जो अपना घर हो एंड जॉब हो एंड ये सब छः महीने के अंदर अंदर होना चाहिए। तो भाई उसको कुछ समझ में नहीं आया, तो उसने कहीं देखा था कि जो बाहर में जो डांसर्स होती हैं उनको अच्छा खासा पैसा मिल जाता है, कि वो कुछ क्लाइंट्स के पास भी जाते हैं तो क्लाइंट उनको कुछ पैसे वैसे दे देते हैं। तो वो इस लाइन में पहले गया, वो पहुंच गया एंड उसके बाद उसको एक और ऑफर मिला उसके दोस्त ने जो मंजोत जो एक्टर है जिसने प्ले किया है मंजोत को, तो उसका जो आ, उसका जो जो उसका जो लव इंटरेस्ट है वो मुसलमान है एंड उसके बाद उसका जो बेटा है एंड उसके बाद और कुछ चीज़ें हुई, तो उसके पास ऑफर ये आता है परी सॉरी पूजा के पास कि 50 लाख रुपए मिलेंगे उसके लड़के से शादी कर ले, यानी कि Paresh Rawal साहब के लड़के से शादी कर ले, 50 लाख रुपए मिलेंगे। एंड वो भाई 50 लाख के लिए शादी कर लेता है। एंड उसके बाद फिजूल के यहाँ पर भसड़ शुरू हो जाती है जिसका कोई सर पैर नहीं, कोई पता ठिकाना नहीं, कुछ भी नहीं है। हर किसी को उस पर इश्क हो रहा है। एंड एक बूढ़ी अम्मा है जिनको ayushmann Khurrana से यानी कि Karam से इश्क हो जाता है, वो अपने दो बच्चों को लेकर घूमती रहती है एंड उसके फादर के पास जाती है एंड वहीं राज सॉरी Rajpal Yadav का जो बंदा कैरेक्टर है उसको उस पर क्रश हो गया, Vijay Raaz जो कैरेक्टर है सोना उसको उस पर क्रश हो गया। तो क्रश ही क्रश होता रहता है। एंड वो एक ब्लो लड़का और है जिसको जिसने डंडा प्ले किया था छिछोरे मूवी में, उस बंदे का नाम है रंजन राज यानी कि टाइगर पांडे, उसको भी इस पर क्रश हो गया है। तो भाई क्रश ही क्रश चलता जा रहा है एंड पूरी तरह से बोरिंग थी, पकाऊ थी, महान बकवास मूवी थी ये मेरी नज़र में। एक दो सीन और थे अच्छे, जब वो कंफ्यूजन मिटाने के लिए Ananya Panday को और Ayushmann Khurrana को एक ही जगह बुलाता, लेकिन उस बंदे की जो वो सरदार है उसकी लव इंटरेस्ट आ जाती तो वो देख लेती है, फिर वो चली जाती, फिर उसके हाथ में एक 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 ब्रा थी जो वो यूं करके घुमा रहा था, Ananya Panday पीछे से आकर देख लेती, तो वहाँ पर थोड़ी हंसी आई। तो हाँ हंसी आती है थोड़ी बहुत, लेकिन स्टोरी के नाम पर, ट्रीटमेंट के नाम पर, पोटेंशियल के नाम पर, ड्रामे के नाम पर, कुछ कॉमेडी के नाम पर, कुछ ह्यूमर के नाम पर, कुछ अच्छा एंटरटेनमेंट के नाम पर कुछ भी नहीं है इस पूरी मूवी में। महा बकवास, महा घटिया, महा फुद्दू फिल्म है ये। राइटिंग में कोई बात नहीं है भाई। मेरे सर में दर्द होने लगा इस मूवी को देखते हुए एंड इतनी ज़्यादा लेंदी फील होती है कि मैं बता नहीं सकता हूँ। करीब दो घंटे दस मिनट की फिल्म है भाई साहब एंड ये लग रहा था मुझे कि पता नहीं कितनी लंबी है, ये कब खत्म होगी, खत्म होने का नाम नहीं ले रही, ऐसा मुझे फील हो रहा था। एंड पूरी तरह से स्लो पेसिंग है, महान बकवास राइटिंग है भाई इस मूवी की। तो मैं कहूँगा कि भाई सचेत रहो, संभल कर रहो। अगर कोई कहता है कि मूवी अच्छी है, पूरे घर के घर वालों के साथ जाओ, तो डायलॉग आपने सुन लिए हैं एंड अगर आप सुनना चाहेंगे तो मैं कम, कम कमेंट में डालकर डायलॉग लिख दूंगा, पढ़ लेना। आप अगर आप कोई कोई डिमांड करेगा कि डायलॉग लिख दो तो मैं डायलॉग लिख दूंगा कमेंट में, आप सही से बैठ के पढ़ लेना। तो भाई ये है पूरी मूवी में एंड भाई साहब मतलब क्या ही था ये, क्यों था जो भी था, समझ में नहीं आ रहा कि क्या बना क्या बनाना चाहते थे, कोई फ़ायदा फ़ायदा नहीं है। एंड भाई राज शांडिल्य साहब ने जो कारनामा बनाया है, जो डायरेक्टर हैं इस मूवी के, राइटर हैं भाई साहब, उनके बारे में तो मतलब मैं क्या ही कहूँ भाई, सलामी है उनको मेरी तरफ से, ये बनाया है उन्होंने। तो भाई टू बी Honest जो महान स्टार कास्ट है इस मूवी की वो पूरी तरह से बेफ्ट की गई है, यानी कि इवन असरानी साहब भी सिर्फ एक ही डायलॉग बोले हैं इस पूरी मूवी में, बहू लड़का है, सिर्फ इतना उन्होंने बोला एंड वो उनका जो कैरेक्टर है वो निपट गया, वो देखते ही मर गया। ये चल रहा है भाई पूरी मूवी में, भाई कुछ भी नहीं है यहाँ पर एंड महा बकवास मूवी है। इवन Ayushmann Khurrana का काम भी मुझे उतना अप टू मार्क नहीं लगा, Ayushmann Khurrana से ज़्यादा तो अच्छा काम यहाँ पर Paresh Rawal साहब का मुझे लगा है। तो ये है भाई review, मुझे फिजूल में और लंबा नहीं करना है क्योंकि मूवी में भाई कुछ भी एंटरटेनमेंट के नाम पर कुछ भी नहीं है, पूरी तरह से बोरिंग है, बकवास है, महापकाऊ एंड संतरे को लेकर जो भी चीज़ें चल रही थी, वो कहता है कि पहली बार ज़िंदगी में रेट की बजाय संतरे के बड़े होने का उसने मोल भाव किया है, ऐसे करके वो बोलता है क्योंकि उसको बड़ा संतरा चाहिए था। एंड वो एक और सीन था जब वो बाद में बैठा हुआ था, उसके आ, Vijay Raaz के साथ। तो वो कहता है कि संतरा लेके आओ, तो वो संतरा नहीं कहता है कि तरबूज चलेगा, तो इतना लंबा इशारा करता है वो, इतना लंबा यहाँ पे जाएगा तो कैसा होगा, फिर अंगूर कहता है। तो भाई ये फिजूल का ड्रामा यहाँ पर चल रहा था। टू बी Honest मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगा इस पूरी मूवी में एंड पूरी तरह से वेस्ट किया गया। इवन Rajpal Yadav के द्वारा जो कॉमेडी की गई है इस मूवी में भाई वही मुझे अच्छी लगी, उसके अलावा कुछ भी मुझे अच्छा नहीं लगा है। ऑनेस्टली कुछ भी यहाँ पर अच्छा नहीं है। एंड जो जैसा कि मैंने कहा लेंथ इतनी ज़्यादा फील होती है कि भाई लगता है कि मूवी पता नहीं कब खत्म हो गई, ये वाली फील आ रहे थे। एंड एक्टिंग यार तो मतलब Ayushmann Khurrana का काम ठीक है, उनका जो ट्रांसफॉर्मेशन था वो ठीक ही लग रहा था, मतलब वो लड़की लग रहा था काफ़ी हद तक। एंड वो यार टू बी Honest मैं मुझे पता है कि मुझे क्या कहना चाहिए कि के आर के जो कहता है कि डबल ढोलकी कहता है इसको और रणवीर सिंह को, तो भाई मुझे लगता है कि वो कहीं ना कहीं सही कहता है। इन लोगों ने अपनी इमेज बना के रखी है ऐसी अपनी गंदी की मैं बता नहीं सकता हूँ। Ananya Panday का काम ठीक है, परी के किरदार में वो ठीक लगी है, उसका ज़्यादा रोल था ही नहीं, तो ये है। उसके अलावा Annu Kapoor तो ये लगता है कि जैसे पूरी मूवी में पौआ पीकर झूम रहे हैं, पूरी मूवी में वो झूमते रहते हैं। एंड उनको उनको खुद को क्रश हो जाता है उस लड़की पर जिस लड़की को उनके बेटे पे क्रश है, उस बुड्ढी आंटी पे। तो वही ये है, Seema Pahwa उनका नाम है। तो Vijay Raaz, Rajpal Yadav, Yusuf Ali as अब अबू फादर, वो जो निपट गए थे एंड वो मतलब ठीक ही था जो कि Asrani साहब ने प्ले किया है यूसुफ अली को, तो ये है। बाकी आपने देखी है मूवी भाई, लिख के बताना। टू बी Honest मुझे यहाँ पे कुछ भी अच्छा नहीं लगा, ना राइटिंग, ना ट्रीटमेंट, ना पोटेंशियल, ना ड्रामा, ना मसाला, ना एंटरटेनमेंट, ना फन, ना कुछ भी अच्छा यहाँ पर नहीं है। महाबकवास फिल्म है ये। मेरी तरफ से जस्ट वन स्टार यार इस पूरी घटिया मूवी के लिए पाँच में से। आपने देखी है, लिख के बताना आप लोगों का इस मूवी पर क्या take. And like share subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। एंड मैं तो कहूँगा कि देखने मत ही जाओ, इसको FLOP होने दो, ये FLOP होना डिजर्व कर दी है ये मूवी। टिक्स लिख के बताना एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you and I am sorry review इतना लंबा हो गया, जबकि मैं नहीं चाहता था कि review इतना लंबा हो, लेकिन फिर भी दस मिनट पचास सेकंड का review हो गया है। मुझे बाय बोलना है, टाटा एंड खुश रहिए, सलामत रहिए। बाकी लिखते रहिए कि आप लोगों का टेक क्या है, सपोर्ट करते रहिए। Thank you.